नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Sonia's Cooking पर। आज हम बनाएंगे जौ का दूध दलिया, एक ऐसा पौष्टिक नाश्ता जो आपके दिन की शुरुआत को हेल्दी और एनर्जेटिक बनाएगा। इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ खास टिप्स, ट्रिक्स और इसके बेहतरीन स्वास्थ्य लाभ भी शेयर करेंगे। साथ ही हम बताएंगे कि इस रेसिपी को आप कैसे और भी हेल्दी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप जौ का दलिया। मैं हमेशा दलिया वगैरह चक्की से पिसवाती हूँ, आप चाहें तो रेडीमेड भी ले सकते हैं। इसके अलावा मैं ले रही हूँ थोड़ी सी किशमिश और थोड़े से बादाम। अपनी पसंद के हिसाब से आप काजू, पिस्ता जो ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं। मैंने सिर्फ किशमिश और बादाम लिया है, जिसमें बादाम को मैं लंबा लंबा कट कर लूँगी। क्या आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आप मेरी वीडियो कौन सी सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thank you कर सकूं। सबसे पहले हम नट्स को रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो बिना रोस्ट किए भी डाल सकते हैं कभी अगर आप जल्दी में हैं, लेकिन परफेक्ट टेस्ट तो रोस्ट के बाद ही आएगा। मैंने कुकर को गरम करने रखा है और उसमें डाला है एक बड़ा चम्मच घी। जैसे ही घी गरम होगा मैं इसमें ऐड करूंगी बादाम जो मैंने कट करके रखे थे। बादाम को सुनहरा होने तक भून लूंगी। फिर डालेंगे इसमें किशमिश, और किशमिश जब तक फूल ना जाए तब तक हम चलाते रहेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें सुपर सीड्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि pumpkin seeds, sunflower seeds, flax seeds. मेवे और बीज इस दलिया को प्रोटीन और हेल्दी फैट्स से भरपूर बनाते हैं, जिससे आपको लंबे समय तक एनर्जी मिलती रहती है। किशमिश अच्छे से फूल चुकी है, अब हम इनको साइड करके रख देंगे। सेम कुकर में थोड़ा सा घी बच गया है, थोड़ा सा मैं और डालूंगी। घी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप जौ का दलिया। इसे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से भूनें, जब तक कि इसका रंग सुनहरा ना हो जाए और इसमें से हल्की सी खुशबू ना आने लग जाए। अगर आपको नाश्ता बनाने की सुबह बहुत जल्दी होती है तो आप प्री रोस्ट दलिया करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होता है, जिससे आपको सुबह भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दूध दलिया झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। इसको हमें भूनते समय कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। अगर हम छोड़ देंगे तो इसका कलर कहीं से डार्क और कहीं से लाइट हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखना है कि हर तरफ से अच्छे से दलिया सिक जाए। बहुत ही अच्छी खुशबू पूरे घर में फैल गई है और ये देखिए कितना सुनहरा गोल्डन कलर अच्छे से हो गया है। बस कुछ सेकंड्स मैं इसको और चलाऊंगी, उसके बाद मैं इसमें डालूंगी पानी। यहाँ पर एक कप दलिया है तो मैं डालूंगी तीन कप पानी। पानी डालकर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। कुकर के ढक्कन को लगाकर हम इसको चार से पाँच सीटी मीडियम फ्लेम पर लगाएंगे।
इस बात का ध्यान रखना है कि फ्लेम को हाई नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटी लगाकर पाँच मिनट लो फ्लेम पर रख देंगे। जौ का दलिया फाइबर से भरपूर होता है, जो आपके पाचन तंत्र को दुरुस्त रखता है और लंबे समय तक आपको फुल महसूस कराता है। कुकर की सीटी को अपने आप रिलीज होने देंगे, उसके बाद कुकर को खोलेंगे। ये देखिए दलिया कितने अच्छे से पक चुका है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दूध। यहाँ पर मैं दलिया में तीन कप दूध ऐड कर रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा दूध डालने से ये दलिया बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा, रबड़ी जैसा लगेगा आपको। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मैंने यहाँ पर गाय का दूध लिया है, वो भी मलाई निकला हुआ, तो इसलिए हेल्दी ऑप्शन है मेरा ये। कुकर को वापस से गैस पर रखेंगे और इसको कम से कम 10 से 12 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच-बीच में चला लेंगे। जौ आपके दिल के लिए भी बहुत फायदेमंद है। इसमें मौजूद बीटा ग्लूकन कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है, जिससे हृदय रोग का खतरा कम हो जाता है। अच्छे से गाढ़ा होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग एक टीस्पून इलायची का पाउडर और आधा टीस्पून दालचीनी का पाउडर। इससे न सिर्फ इसका स्वाद बढ़ेगा, बल्कि ये मसाले आपके मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करेंगे। अगर आप दूध का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो नारियल का दूध या बादाम का दूध भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें अपने स्वाद के अनुसार चीनी या गुड़ डालेंगे। मैं यहाँ पर देसी खांड डाल रही हूँ, लगभग थ्री टेबलस्पून। इतनी चीनी में इसका जो मीठापन है ना, बिल्कुल माइल्ड रहेगा, ना तो ज़्यादा मीठा ना तो बिल्कुल फीका। एक परफेक्ट माइल्ड सी मिठास आएगी इसमें। रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड करके मिक्स करेंगे। ये देखिए बिल्कुल क्रीमी कंसिस्टेंसी बनकर तैयार हुई है। आप देखेंगे ना चम्मच के पीछे अच्छा सा गाढ़ापन आ रहा है, बस इतना गाढ़ा हमको चाहिए, तभी इसका बिल्कुल परफेक्ट टेस्ट आएगा। अगर आप गुड़ डाल रहे हैं तो गैस की फ्लेम को बंद करके थोड़ा सा ठंडा करने के बाद ऐड करिएगा, नहीं तो दूध फट सकता है। गुड़ दलिया में एंटीऑक्सीडेंट्स और मिनरल को बढ़ाता है, जो इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। दलिया तैयार है, इसे गर्मा-गर्म सर्व करें। अगर आप इसे सुबह के नाश्ते के लिए बना रहे हैं तो रात में दलिया को पकाकर फ्रिज में रख दें और सुबह इसे दूध के साथ गर्म करें और इसका आनंद लें। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, कमेंट में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और कौन सा टिप या बेनिफिट आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया।
Super super.
Welcome.